नमस्कार दोस्तों, मैं rohansharma स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं फोर्थ ऑफ जुलाई 2023 के बारे में। 4 जुलाई 2023 का यह दिन आप सभी के लिए कैसा जाने वाला है, कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आप सभी को बहुत ज़्यादा फायदा देगी, आज के दिन में कौन सा एंजल नंबर और अफर्मेशन आपके लिए अच्छा रहेगा, क्या रहेगा आज का वास्तु का उपाय, सारी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। सबसे पहले देखते हैं कि आज का दिन कैसा जाने वाला है, कौन-कौन सी अच्छी चीजें रहेंगी आज के दिन में जिससे कि आपको थोड़ी सी खुशी मिल सके। पहली चीज, आज का दिन जॉब के लिए, करियर के लिए काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। आज के दिन में कोई नई अपॉर्चुनिटीज देखना चाहते हैं, जॉब के लिए इंटरव्यूज देना चाहते हैं या फिर कुछ नया करना चाहते हैं तो आज आप जरूर कर सकते हैं। फाइनेंशियली चीजें काफी ज्यादा अच्छी रहेंगी और रुका हुआ धन आने के योग यहां पर बनते हैं, तो आप सभी को कोशिश जरूर करनी चाहिए आज के दिन में कहीं ना कहीं पैसा आने का योग यहां पर आपका जरूर बन जाएगा और आपकी जो जरूरतें हैं, जो काम आपका अटक रहा है वो पूरा होता हुआ नजर आएगा। इस तरह के योग यहां पर बन रहे हैं। इसी के साथ साथ आज का ये जो दिन है ये पुरानी चीजों को कंप्लीट करने के लिए भी बहुत ही ज्यादा अच्छा है। काफी लंबे समय से कोई काम अटके हुए हैं जो पूरे नहीं हो पा रहे थे, तो आज पूरा करने की कोशिश जरूर करिएगा, आप सभी को बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे। आज के दिन में थोड़ी सी चोट या खरोच कहीं ना कहीं आपको लग सकती है, तो इसीलिए सेहत का पूरी तरह से ध्यान रखिएगा। गाड़ी चलाते समय बहुत ज्यादा सावधानी रखनी है और बिल्कुल भी रिस्क लेकर के कोई काम नहीं करना है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। सीढ़ियां चढ़ते उतरते समय या फिर पानी की जगहों पर थोड़ा सा बैलेंस बना के चलिएगा ताकि आपको किसी भी तरह का कोई नुकसान ना देखने को मिले। आज का दिन प्रॉपर्टी के लिए काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। कोई प्रॉपर्टी परचेज करना चाहते हैं या सेल करना चाहते हैं तो आज आपको कोशिश जरूर करनी चाहिए, आपके लिए काफी ज्यादा अच्छा समय दिखाई देता है। सो ओवरऑल देखा जाए तो ये दिन बहुत ही ज़्यादा शानदार है और इस दिन के रिजल्ट आपको बहुत ज़्यादा अच्छे लेवल पे मिलते हुए नजर आएंगे। इस दिन को और ज़्यादा अच्छा बनाने के लिए कौन-कौन सी वैदिक रेमेडीज आपको करनी है नोट कर लीजिएगा प्लीज़। सबसे पहली चीज़, इस दिन की शुरुआत में ही सुबह सुबह अपने पिताजी से आशीर्वाद ज़रूर लीजिएगा, उनके साथ थोड़ा सा बैठ करके बातचीत ज़रूर करें और फ्यूचर को लेकर के अगर कोई भी प्लान करना चाहते हैं तो आप ज़रूर कर सकते हैं, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज के दिन में कोशिश करिएगा कि तांबे के बर्तन से पानी ज़रूर पी पाएँ आप, ताकि आप सभी को फ़ायदा मिले, सेहत आपकी अच्छी रहे और किसी भी तरह का नुकसान आपको देखने को ना मिले। आज अगर पॉसिबल हो पाए तो खाने में केसर का इस्तेमाल ज़रूर करिएगा, इससे भी आपका दिन अच्छा जाएगा, फाइनेंशियली चीज़ें अच्छी होते हुए नजर आएंगी और पारिवारिक माहौल भी अच्छा बनता हुआ नजर आएगा।
पैसों को लेकर के थोड़ी सी परेशानी है या फिर शत्रुओं की वजह से काफी ज्यादा परेशान है, तो आज एक अचूक उपाय मैं बता देता हूं आपको, ये कर लीजिएगा, इससे आपको बहुत ज्यादा अच्छे फायदे देखने को मिलेंगे। आप सभी को क्या करना है, हनुमान जी के मंदिर में जाना है और एक सरसों के तेल का दिया वहां पे प्रज्वलित करना है। मस्टर्ड ऑयल आपको यूज करना है, मिट्टी का दिया यूज करना है और आपको हनुमान जी के मंदिर में इस दिए को प्रज्वलित करना है। अब इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि इस दिए के नीचे आपको एक नीले कलर का कपड़ा रखना है, उसके ऊपर आप ये दिया रखिएगा। छोटा सा उपाय है, इसको जरूर करिएगा और वहीं पर बैठ करके हनुमान चालीसा का पाठ कर लीजिएगा और प्रार्थना करिएगा कि या तो आपका पैसे से रिलेटेड परेशानी है तो उसकी प्रार्थना करिए और या फिर शत्रुओं से रिलेटेड परेशानी है तो उसकी प्रार्थना करिए। इससे आपको अच्छे परिणाम देखने को मिल जाएंगे एंड आपकी जो परेशानी है वो दूर होते हुए नजर आएगी। आज के दिन में कौन सा एंजल नंबर आपको यूज करना है जो आपके लिए बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा, नोट कर लीजिएगा प्लीज, seven five one four four बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नंबर है, बहुत ज्यादा पॉजिटिव नंबर है और आज के दिन में ये नंबर आप सभी को काफी ज्यादा स्ट्रांग बनाता हुआ नजर आएगा, कॉन्फिडेंस लेवल आपका बूस्ट होता हुआ नजर आएगा और आप सभी काफी ज्यादा पॉजिटिव फील करते हुए नजर आएंगे। आज का दिन में जो अफर्मेशन है वो भी काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है, क्योंकि आज का अफर्मेशन आप सभी की इच्छाओं को पूरा करेगा और आप सभी के कॉन्फिडेंस को बढ़ाता हुआ नजर आएगा। प्लीज नोट कर लीजिएगा आज का affirmation, my abilities are unique to me and I will keep improving. My abilities are unique to me and I will keep improving. उम्मीद करता हूं कि आप इसी तरह से अपनी इच्छाओं को, महत्वाकांक्षाओं को और अपनी कैपेबिलिटी को और अपनी एबिलिटीज को बढ़ाते हुए नजर आएंगे और धीरे-धीरे अपनी लाइफ में अपने आप को इंप्रूव करते हुए नजर आएंगे और सारी आपकी इच्छाएं जो है वो पूरी होते हुए नजर आएगी। आज के दिन में कौन सा रहेगा गोल्डन विश टाइम, नोट कर लीजिएगा प्लीज। आज का दिन तो वैसे देखिए पूरा ही अच्छा है, बट फिर भी बहुत ज्यादा खास समय जो दिखाई देता है दो बजकर तीस मिनट से लेकर के तीन बजकर तीस मिनट तक का समय काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। आज के दिन में रात को आठ से साढ़े आठ का समय जो है थोड़ा सा अवॉइड करिएगा, संभल के चलिएगा ताकि किसी भी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी आपको ना देखने को मिले। आज के दिन में आप सभी को कौन सा वास्तु का उपाय करना है ये भी आप नोट कर लीजिएगा प्लीज। देखिए वैसे तो हम डेली कोई ना कोई चीज करके अपने घर को बैलेंस करते ही करते हैं, बट खासकर हमारे घर का टॉयलेट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। टॉयलेट अगर खराब जगह बना हो या फिर टॉयलेट में अगर गंदगी ज्यादा हो तो घर से पैसा बड़ा जल्दी निकल जाता है। इसीलिए घर में पैसे को बैलेंस करना है तो टॉयलेट आपका अच्छा होना चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। अपने टॉयलेट को अच्छा रखने के लिए टॉयलेट की साफ सफाई जरूर कर लीजिएगा, वहां पर कुछ सुगंध, सुगंध आए इस तरह का आप इंतजाम कर लीजिएगा और साथ ही साथ टॉयलेट में किसी भी तरह के टूटे बर्तन, बर्तन इन द सेंस की जो आप मग या बकेट या कुछ भी रखते हो टॉयलेट में, तो वो आपका ब्रेक हुआ ना हो, पानी निकलता हुआ ना मिले और टॉयलेट बहुत ज़्यादा गीला ना हो, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा उपाय करके आप अपने घर के वास्तु को अच्छा कर सकते हैं और अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं।
आज के दिन में कौन सी राशि, नंबर और अल्फाबेट के लिए अच्छा रहेगा समय, नोट कर लीजिएगा प्लीज। राशियों के बारे में यहाँ पर बात कर ली जाए सबसे पहले तो वृषभ राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि, कन्या राशि और मकर राशि के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। अल्फाबेट्स में देख लिया जाए तो अल्फाबेट्स में A, C, H, I, K, L, R, T और वी आप सभी को काफी अच्छे फायदे मिलते हुए दिखाई देते हैं। नंबर्स में बात कर ले तो नंबर दो, नंबर तीन, नंबर सात और नंबर आठ के लिए समय काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है। अब बात कर लेते हैं यहाँ पर बर्थडेज के लिए। आज अगर आपका जन्मदिन है, आपकी एनिवर्सरी है, आपके जीवन का कोई भी महत्वपूर्ण दिन है, आप सभी को मेरी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं। आने वाला साल आप सभी के लिए कई तरह की अपॉर्चुनिटीज लेकर के आ रहा है। आने वाले साल में आप सभी को बहुत अच्छे फायदे देखने को मिलेंगे, काम आसानी से बनता हुआ नजर आएगा और साथ ही साथ आप सभी को लीगल मैटर्स में उलझने से अपने आप को बचाने की जरूरत है। अननेसेसरी के दुश्मन मत पैदा करिएगा, अपने काम से काम करिएगा तो आने वाला साल आपके लिए और भी ज्यादा अच्छा जाता हुआ दिखाई देगा। सो ओवरऑल देखा जाए तो ये दिन बहुत ही ज़्यादा अच्छा है आप सभी के लिए और इस दिन में कई ऐसे मौके आपको देखने को मिलेंगे जिससे कि आपका दिन और ज़्यादा पॉजिटिव होता हुआ नजर आए। आप सभी को बस लड़ाई झगड़ों से बचना है, अननेसेसरी की चीज़ों में उलझने से बचना है, अपने गुस्से को कंट्रोल में रखना है और इस दिन का पूरा पूरा फायदा ज़रूर उठाना है। उम्मीद करता हूं आप सभी के लिए दिन अच्छा जाए और आप सभी परिवार के साथ अपने आप को एंजॉय करते हुए नजर आए। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।